Hi I am Muniza Riaz welcome to GlitzVisionUSA तो इस वीक हमने Ishq E Laa में देखा कि कैसे Kanwal जो है ना आबिद के साथ मिलके ऐसा प्लान बनाती है जहाँ वो Azka को उसके भाई की नज़रों में गिरा दे और वो उसको खुद भेजती है दवाई के लिए, लेकिन इस तरह से दिखाती है कि उसे पता ही नहीं है कि ये दवाई लेने गई थी, मैंने तो भेजा ही नहीं। और आबिद भी कहता है अरे अब हम में प्यार है तो छुपाना क्यों, इस तरह की बातें करके उसे उसके भाई की नज़रों में गिराने की कोशिश करते हैं। और Azka आ, मतलब क्या कह सकती है वो, क्योंकि वो उसके पास दवा भी नहीं है, अपने सबूत भी नहीं है कुछ दिखाने के लिए। और Kanwal भी अच्छा नाटक करती है उसके सामने। Azlan Shanaya से पूछता है कि तुम मेरे लिए अपनी दुनिया छोड़ सकती हो? वो कहती है नहीं छोड़ सकती हूँ। Azlan कहता है तुम मुझे मतलब उन्हीं गंदी गलियों में लेके जाओगी और इस तरह की वो बातें करता है। तो Shanaya कहती है छोड़ सकती हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं छोड़ सकती हूँ, क्योंकि वो कहता है कि आ, मतलब शौहर के लिए तो सुननी चाहिए, इस तरह की बात करता है। तो कहती छोड़ तो सकती हूँ लेकिन फिर खुश नहीं रह सकती। और ये है कि अगर हमसे हमारे सपने, हमारी कोई खुशी छीन ली जाए जिसमें हमारी खुशी है, तो फिर हमें ज़िंदगी का वो मज़ा नहीं आता है। हमें तो मज़ा जब आता है जब हमें एक हमारी खुशियाँ भी पूरी करने दें, हमारी क्या चाह है वो भी पूरी करने दें। तो इस तरह से उसे कहती है। और यहाँ Azka जो है ना रोती है। माँ पूछती कि तू कह कहती है भाई ने, तो माँ को कहती कि भाई ने बहुत डांटा। सुल्तान पूछता है कि पूछे कहाँ गई थी, क्योंकि माँ उसकी बुलाती है कि भाई मेरे बेटी को क्यों डांटा। तो वो Azka बताती है दवा लेने गई थी। और उस पर जो है ना Kanwal जो है ना वो झूठी कसम खाती है अलीहा की, क्योंकि जब वो बताती है Azka तो वो कहती है कि नहीं ये झूठ बोल रही है। तो माँ उसकी कहती है कि फिर Kanwal के अलीहा की कसम खाओ, तो वो उसकी झूठी कसम खा भी लेती है। एक पल को डरती है बट खा लेती है कि क्योंकि अपनी बात सच करनी है ना, उसको तो गिराना है और उसकी उससे शादी करानी है आबिद से, क्योंकि यही दिखता है ना कि आबिद और Azka साथ आ रहे हैं तो उनका कुछ चल रहा है। और Azka देखती रह जाती है, मतलब भाभी इतना झूठ बोली और कसम भी खा ली खा रही है। तो सुल्तान भी चला जाता है, भाई क्यों उस जब इतनी बड़ी कसम खाएगी तो वो भाई भी उसी की बात समझेगा ना। और Azka माँ से कहती है आप यकीन करती हैं ना, मतलब इतनी वो ज़्यादा दुखी है क्योंकि उसका भाई उस पर भरोसा नहीं कर रहा है, भाभी ने उसे फंसा दिया है। और एक माँ की तरफ देख के ही पूछ सकती है तो माँ कि वो भी भरोसा करती हैं या वो भी भरोसा कर दी, तो वो जो उसकी आंखों में आंसू होता है वो। और उस टाइम पे जो है ना YumnaZaidi की मतलब she is a natural actress, और जिस तरह से वो करेक्टर में चली जाती है तो आपको युमना नज़र नहीं आती, फिर आपको वो करेक्टर ही नज़र आता है, मतलब जिस भी करेक्टर में वो जाती है। तो बहुत बेहतरीन एक्टिंग है युमना की। और अजलान जो है वो शनाया को जब वो ऑफ़िस छोड़ने जा रहा होता है तो वो ऐसे बोलता है कि आओ तो मैं ऑफ़िस छोड़ दूँ। तो वो कहती है, तुम मुझे छोड़ रहे हो? और वो कहता है अच्छा ड्रॉप कर देता हूँ। तो अपने को करेक्ट करता है। और ये उमूमन हमारे साथ होता है कि हम ऐसे लफ्ज़ बोल जाते हैं जो कि ज़रा गलत दिखते हैं तो वो करेक्शन कर लेता है और वो मुस्कुराती है। और यहाँ Kanwal जो है ना, अपनी बात मनवाने के लिए फिर से मतलब जब सुल्तान उससे दोबारा पूछता है, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं ये होता है कि मैं अपनी बहन के साथ कुछ गलत ना कर लूँ, तो वो फिर से बोलती है कि फिर झूठ बोलती है। और जो है ना वो तो मानता नहीं है कि Azka Abid के साथ आ, मतलब है इस तरह से, क्योंकि वो इतनी पढ़ी लिखी है और इस तरह से वो नहीं मानता। मगर वो कहती है कि Azka को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम्हारी माँ को प्रॉब्लम है। तो सुल्तान उठकर चला जाता है, क्योंकि उसे लगता है जब Azka को प्रॉब्लम नहीं है, माँ को है, तो फिर वो जाता है उठ के। और Kanwal को एक तरफ ये डर भी होता है, क्योंकि उसने बेटी की झूठी कसम खाई है, तो उसे डर भी होता है कि कहीं मेरी बेटी को कुछ हो ना जाए। फिर अपने आप, क्योंकि सास ने इस तरह से उसे बोल दिया, फिर खुद ही अपने दिल को कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। और ये होता है, ये इशारा होता है। जब आपके दिल में ऐसी कोई बात आती ना किसी भी चीज़ के लिए कि अगर आप कहीं गलत हैं या कुछ करने जा रहे हैं और एक दिल में एक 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 सोच सी आती है ना, वो सोच कहीं ना कहीं सही होती है, जहां आपको करेक्ट करने का मौका मिलता है, और अगर आप नहीं करते हैं तो फिर वो गलत हो जाती है। तो अजलान जो है वो शनाया से पूछते हैं कि तुम, क्योंकि वो उसको कहती है कि मैं छोड़ूंगी तो दुनिया अपनी तो खुश नहीं रहूँगी, तो कहता है कि हमारी दुनिया अलग ही सही पर हम एक दूसरे के बिना नामुकम्मल हैं। शनाया कहती है हम दोनों की दुनिया एक ही है, एक दूसरे के बिना अधूरे और एक दूसरे के साथ मुकम्मल हैं। तो ये बात सही है, क्योंकि एक ही दुनिया के लोग हैं, एक ही दुनिया है इनकी, साथ नहीं होंगे तो अधूरे हो जाएंगे, साथ होंगे तो मुकम्मल हो जाएंगे, तो एक ही दुनिया है। इस तरह से वो बहुत अच्छी सी बात बोलती है। और माँ जो है ना वो Azka को लाती है उसको खाने के लिए, क्योंकि वो तो उदास है, वो तो खारी पीरी है नहीं। और उसी टाइम जो है ना सुल्तान ये जो ना आबिद की माँ को ले आता है और वो जो है ना आके आ, मतलब रिश्ता तय कर देता है बिना पूछे। और Azka भाई की आ, भाई को ना अपने आंसू भरी निगाहों से देखती है, क्योंकि वो वो उसको मुजरिम मान चुका है ना, वो मुजरिम मान चुका है और उससे पूछा भी नहीं उसके लिए, उसका इतना बड़ा ज़िंदगी के फैसले के लिए उसे पूछा भी नहीं है। पर वो आबिद की माँ जो है ना बड़े बुरे तरीके से गुलाब जामुन खिलाती है मतलब, और वो होती ना मक्कार सी निगाहों से, मुस्कुराहट से जो है ना Kanwal को देखती, क्योंकि उनका तो प्लान कामयाब हो रहा है ना, तो उन्हें लग रहा है।
और यहाँ अजलान जो है ना, अपने पे से बहुत ज़्यादा भरोसा है। इसे अल्लाह पे नहीं है, इसे लगता है हर चीज़ ये कर रहा है। मगर इंसान तो इतना सा अपनी इतनी सी उंगली भी नहीं हिला सकता है अगर उसका हुक्म ना हो। तो इतनी सी औकात नहीं है इंसान की। तो अगर अकल भी उसकी काम कर रही है ना तो वो ऊपर वाला करवा रहा है तो कर रही है, वरना अकल भी काम ना करे। तो मगर उसे लगता है कि हर चीज़ मैं, मेरा टैलेंट है, मैं हूँ। और जब इससे ये बात बोली जाती है, जब ऑफिस का मुलाजिम कहता है कि मतलब जो आपको कामयाबी मिली है अल्लाह के करम से तो वो एकदम उसको ऐसा जवाब देता है कि मेरा टैलेंट है, ये मेरा है, दिमाग तो सबको मिला है लेकिन कोई, हर कोई नहीं चला पाता है। तो ये चीज़ को वो समझ रहा है, लेकिन वो दिमाग भी ऊपर वाले पे है कि किसका चलाना चाहता है, किसका नहीं चलाना चाहता, किसका चलता भी है फिर भी वो गलत चला जाता है। तो इस तरह से जो है ये फ़िरौन जैसे ना हमारी ज़िंदगियों में फ़िरौन तो बना दिया मिट्टी का अल्लाह ने, मगर उसके जो है ना चेले जो है ना कहीं ना कहीं इस दुनिया में घूम ही रहे हैं, जो भूल चुके हैं कि उनकी कोई औकात नहीं है, कोई औकात नहीं है, तो वो भूल चुके हैं। और बेशक ये जो प्रोफेसर रहमान है वो बात करते हैं, और बेशक हम अल्लाह से अपने लिए माफ़ी मांगते हैं, सबसे पहले अपने लिए माफ़ी मांगते हैं। और अस्का जो है ना रोती है, उसकी माँ पूछती है तो कहती है अम्मा भाई मेरे साथ ऐसा कर सकते हैं, वो तो मुझे बहुत प्यार करते हैं, मुझसे पूछा भी नहीं मैं क्या जानवर हूँ, आबिद से मेरी शादी करा रहे हैं, वो आबिद को जानते नहीं, क्योंकि वो उसको उसको ये दुख है कि उसका भाई उससे उसे मतलब उसके साथ ऐसा कैसे कर सकता है, वो उस शख्स को नहीं जानता है जो मुझे उसके साथ बांध रहा है और किसी और पे भरोसा कर रहा है, उसकी भाभी पे भरोसा कर रहा है। तो उसकी माँ भी उसे समझाती है कि वो प्यार करता है भाई अभी, और जो सब कुछ है तुम्हारी भाभी की ने करवाया है, जो जिसका कोई नहीं होता ना उसका अल्लाह होता है। और बेशक अल्लाह है, अल्लाह तो हमेशा है एक बंदे के साथ, और वो ही आपको कहीं ना कहीं रोक भी रहा होता है गलत से, वो कहीं ना कहीं आपके साथ होता है। बस आपको आपका पक्का यकीन होना चाहिए उस पर। आपका जब उस पर यकीन होगा ना तो आप किसी से ना तो दबोगे ना तो डरोगे। तो फिर प्रोफेसर रहमान बहुत अच्छी बात बोलते हैं, उनको फिर से दिखाया था, और वो कहते हैं कि दूसरे के दूसरे ऐसे दूसरे को ऐसे माफ़ करो जैसे आप अपने लिए माफ़ी चाहते हो।
तो हमें दूसरों को ऐसे ही माफ़ करना चाहिए, अगर जैसे हम अपने अल्लाह से अपने लिए माफ़ी चाहते हैं। तो ये बात बहुत सही है क्योंकि हम ख़ुद के लिए तो माफ़ी मांग रहे होते हैं कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे, लेकिन हम दूसरों को वैसे माफ़ नहीं करते हैं और दिलों में बहुत ही कदूरत रखते हैं, बहुत ही ग्रजिस रखते हैं। तो ये बहुत सही बात बोली उन्होंने। और माँ जो है ना अपने बेटे से पूछती है कि भाई तुम अपनी बेटी होती तो क्या ऐसा करते? तो वो कहता कि हाँ करता, अगर वो भी ऐसी हरकत करती तो। तो माँ कहती है कि तुम्हें अपनी बहन पे नहीं है, बीवी पर ज़्यादा यकीन है तो मुझे अपनी बेटी पे ज़्यादा यकीन है। और अज़का माँ से पूछती है कि भाई नहीं मान रहे, माँ कहती है उसकी अकल पर पत्थर पड़े हैं, पर्दा पड़ गया। तो इस तरह की वो कन्वर्सेशन है क्योंकि वो वो बस बीवी की उस सोच से, उस आ, कसम की वजह से उसे लग रहा है कि उसकी बीवी सही बोल रही है, लेकिन वो तो आगे पता चल ही जाएगा। और अजलान जो है ना अपने पेरेंट्स से कहता है कि उसे जल्दी से शनाया से शादी करनी है। उसकी माँ कहती पहले तो तुम्हें, तुम पकड़ में नहीं आ रहे थे और अब तुम्हें शादी करनी तो उसे बड़ी जल्दी है क्योंकि वो चाहता है वो उसकी हो जाए, वो वो किसी और के साथ उसे जाता हुआ नहीं देखते। तो वो जो एक सोच है उसकी वजह से उसे लगता है कि बस मुझ में सब कुछ और ये मेरी हो जाए। तो अजलान जो है ना वो उसको शनाया को शॉपिंग के लिए ले जाता है ज्वेलरी के, और कहता है कि हम कल शादी कर रहे हैं। तो वो एकदम पूछती है कल, तो कहता है कि अजलान कहता है कि जब दिल से हस्बैंड वाइफ मान लिया है तो देर क्यों। तो वो काफ़ी सोच में पड़ जाती है क्योंकि वो ऐसी है जो खुले आसमान पे ना ऐसे ऐसे उड़ना चाहती है शनाया, और ये कहीं ना कहीं जो है ना अपनी मर्ज़ी इस पे चला रहा है, उसकी मर्ज़ी नहीं जान रहा है। मतलब इसने सोच लिया शादी करनी है तो शादी होनी है, शनाया से पूछा भी नहीं कि तुम क्या चाहती हो, कब चाहती हो, क्या वो वाली इज्जत नहीं है, बस अपने लिए मैं मैं जो सोच रहा हूँ, मैं जो हूँ, मैं हूँ, तो वो वाली चीज़ है। और खैर उसको अच्छा सा शॉपिंग कराता है, सेट लाता है, रिंग भी पहनाते हैं वहाँ, तो that was the cute moment. और आबिद भी बड़े खुश हैं, Kanwal भी बहुत खुश हैं कि Azka की शादी हो रही है क्योंकि उसका भाई तो दूसरे दिन ही निकाह रख देता है। और अस, Azka एक तरफ दुल्हन बन रही है और उसकी माँ खुश नहीं है, दूसरी तरफ शनाया को दिखाया वो दुल्हन बन रही है और वो मगर खुश है क्योंकि उसे लग रहा है उसका सपना पूरा हो रहा है, वो जो अजलान को प्यार करती है तो वो उसे मिलने जा रहा है। और तो एक तरफ वो खुश है और एक तरफ Azka दुखी है और Azka बहुत रोती है दुल्हन बने हुए। तो Kanwal जब उसके पास आती है ना तो उसको बुलाने के लिए तो कहती है कि तुम्हें अपने भाई पर भरोसा नहीं है। तो Azka कहती है ये मेरे भाई का फ़ैसला नहीं है, ये क्योंकि इसके भाई का फ़ैसला नहीं है, ये तो भाभी का है। और कहती है उसकी भाभी की रब का फैसला है, जो कि जबकि रब का फैसला नहीं है, ये तो इनका फोर्सफुली फैसला है जो उस पर डाला जा रहा है। और अज़का कहती है मैं नहीं मानती, मेरा रब की रज़ा नहीं हो सकती है और आपने मेरे साथ बहुत बुरा किया है, मुझ पर इल्ज़ाम लगाया है और आप ये जानती हैं मैं सिर्फ अपने भाई की इज़्ज़त के खातिर चुप हूँ। तो अपने भाई के लिए कर रही है सब कुछ जो भी कर रही है और कहती है कि आपने जो मेरा दिल दुखाया है मेरा रब जानता है और अब मैं अपना फ़ैसला अपने अल्लाह पर छोड़ती हूँ। Kanwal कहती है मैंने क्या किया है, तुम्हारी शादी करवा रही हूँ। मतलब उनको ऐसा लग रहा है मैं तो अच्छा ही कर रही हूँ, इसकी शादी करा रही हूँ, ऐसा जबकि नहीं है। आप किसी की शादी उसकी मर्ज़ी के बिना करा ही नहीं सकते, ये तो इस्लाम में भी नहीं है। एक लड़की से उसकी मर्ज़ी जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये ऊपर वाले ने नहीं दिया किसी को हक, तो आप कहाँ से ले सकती हो हक। और Kanwal जो है कहती क्या गलत किया है। Azka कहती है आपको मेरी तकलीफ़ का अंदाज़ा नहीं, आपको तकलीफ़ का अंदाज़ा जब होगा जब आपके दिल पर चोट लगेगी। तो बिल्कुल सही बोलती है वो, एक मिनट उसकी सुनती है लेकिन फिर कहती है कि बकवास बंद करो, मतलब इस तरह की बात वो उसे कहती है। और मगर ये बात बिल्कुल सही बोलती है, इंसान जो है ना दूसरे इंसान पे जुल्म करता है वो अंदाज़ा नहीं होता जब तक उस पर खुद कुछ ना उसके दिल को चोट ना पड़े। तो कुछ आपके साथ होता है ना तभी आपको अंदाज़ा होता है कि आपने किसी के साथ गलत क्या किया है। तो लोग आजकल इन चीज़ों को बहुत लाइटली ले रहे हैं, केयर नहीं कर रहे हैं, जो मर्ज़ी चाह रहे कर रहे हैं। ज़िंदगी में भी, वर्चुअल वर्चुअल वर्ल्ड में भी, तो हर जगह यही चल रहा है, अपनी मनमानी, अपने दिल दिमाग से गंदा अच्छा जो दिल चाह रहे हैं कर रहे हैं। और ये सब भूल के बैठे हैं कि वो ऊपर बैठा और वो जब वहाँ सब जवाब दें हैं। तो ये चीज़ इंसान बहुत भूल रहा है आजकल, तो ज़्यादा ही हो रहा है। और शनाया दुल्हन बनकर बड़ी खुश होती है और Azka दुखी। एक एक के सपने पूरे हो रहे हैं और दूसरी के सपने छीने जा रहे हैं। एक ऐसे शख्स से जोड़ा जा रहा है जो कहीं से भी उसके काबिल नहीं है, कहीं से भी उसके लायक नहीं है, ना तो इस एजुकेशन के उससे, ना ही स्टेटस तो क्या हो सकता है, लेकिन वो वो उस तरह का बंदा ही नहीं जिसमें ठहराव हो, जिसमें कुछ अच्छाई हो। एक सड़क एक सड़क छाप सा बंदा है, तो उसके साथ उसकी ज़िंदगी जो पढ़ी लिखी अच्छी लड़की, सुलझी हुई लड़की है, तो जो कि गलत है। हमारे इस्लाम में भी कहा गया है कि देख के करनी चाहिए शादी, कि आपके हिसाब से लोग हों। तो वो चीज़ दिखाई है और अजलान तो बहुत खुश होता है, उनका निकाह भी हो जाता है अजलान और शनाया का, पर उसका कबूल है नहीं कहती है, उससे दो बार पूछा जाता है पर वो कबूल है नहीं कहती है। और इतनी देर में दिखाते हैं कि अलिया के चीखने की आवाज़ सुनाई देती है और उसी पे ड्रामा ख़त्म हो जाता है। तो प्रोमो में दिखाया कि अजलान कहता है, मुझमें वो सब खूबियाँ हैं जो हर किसी लड़की को अच्छी लगती हैं। तो शनाया को बता रहा है कि अमीर हूँ, टैलेंटेड हूँ, हैंडसम हूँ, और शनाया देख रही होती है कि क्योंकि लोगों को यही लगता है, उसको यही लग रहा है कि यही लड़कियों को अच्छा लगेगा कि एक हैंडसम गाय है, अमीर है, गुड लुकिंग है, टैलेंटेड है, बस। पर ज़िंदगी गुजारनी है और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो लड़कियों को चाहिए होती है, जो लड़कों को लड़कियों में चाहिए होती है। एक एक घर कैसे निभाएगी, एक मोहब्बत कैसे करेगी, अंडरस्टैंडिंग होगी, कम्युनिकेशन, हर हर एक चीज़ पे कितनी इज्जत देगा वो उसे, रिस्पेक्ट कितनी है लड़के की लड़की के लिए और लड़की की लड़के के लिए, तो दोनों के लिए ये सब कुछ, तभी जाके ये रिश्ते मुकम्मल होते हैं। लेकिन उसे तो अपने से आगे कुछ दिखता है नहीं, तो अब उसे यही लगता है कि लड़कियों को यही चाहिए, जबकि ऐसा नहीं है। असका जो है ना भाभी से अलीहा के बारे में पूछती है और आबिद की माँ कहती है असका बहू है मेरी। Kanwal कहती है अब तो ठीक हुआ है दिमाग काला, और वैसे भी खुदा की यही मर्ज़ी थी तभी तो ये सब कुछ हुआ है। और आबिद की माँ कहती है कि बहुत गलत बात है Kanwal से, क्योंकि कहीं ना कहीं अब बेटी के साथ हुआ, उसके ख़ुद के दिल को चोट लगी है है शायद, तो इसीलिए अब वो अस्का के लिए अच्छा सोच रही है या अच्छा करने की कोशिश कर रही है। और उसकी माँ भी वहीं बैठी होती है अस्का की, जब ये कन्वर्सेशन हो रही होती है आबिद की माँ और Kanwal की। तो एपिसोड बहुत अच्छी थी और SajalAly, YumnaZaidi, सबकी एक्टिंग ज़बरदस्त थी। और युमना की बहुत ज़्यादा इसलिए क्योंकि उसका एक करेक्टर ऐसा बनाया है, ऐसा दिखाया और उस पर किस तरह से थोपा जा रहा था, मतलब अस्का पे एक रिश्ता थोपा जा रहा था जो वो अपने भाई के लिए आंसुओं के साथ ही सही मगर बर्दाश्त कर रही थी। और इस तरह से भाई भी एक भाभी की झूठी कसम की वजह से जो है ना अपनी बहन पे एक जुल्म करने जा रहा था। लेकिन लेकिन प्रोमो जैसे देखा है तो उससे लगता है कि यूं कि अस्का बच चुकी है। और आप ज़रूर देखिए IshqElaa on Hum TV and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news, and don't forget to subscribe our channel.
Hi, this is Adnan Khan and this, and you're watching us on USA.
Is Isha Singh. GlitzVision. Thank you.